अगर आप हो One Piece के बहुत बड़े फैंस तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि आज हम करने जा रहे है One Piece Burning Blood का गेमप्ले इस गेमप्ले में Paramount War वाला सीन सेट है जिसमें Luffy Ace को बचाने के लिए जाता है क्योंकि Ace का execution होने वाला मरीन फोर्ड में और वहाँ पे सारे के सारे वालोड्स, नेवी अड्माइरल्स ये सब अवेलेबर है और लूफी इंपल डाउन से भाई अभी मरीन फोर्ड पहुंचा है और उसे Ace को हर हालत में बचाना है तो चले शुरू करते हैं आज का gameplay वीडियो तो दोस्तों One Piece Burning Blood के अंदर जो है Paramount War का scene है जो हमारा story mode चलता है वैसे तो एक fighting game है जिसमें हम characters की fighting करते हैं अगर मैं इसका story mode समझू तो Paramount War है जिसमें Luffy Ace को बचाने जाता है अपने भाई को बचाने जाता है क्योंकि Ace का execution होने वाला है मरीन वाले भाई उसको माने वाले तो चले शुरू करते हैं फटावर से पहला हम chapter शुरू कर लेते हैं और बिल्कुल वहीं से शुरू हो रहा है जब लूफी वहां पर पहुंचता है इम्पेल डाउन पर इम्पेल डाउन से भाई इम्पेल डाउन में जाता है पहले वह एस को टूनने के लिए लेकिन उसको तक ego करा दिया होता से वह वह फटावर इहां पर पहुंसता है मारी फोर्ट में तो भाई एस को अल्रडी ले जा चुके है एक्स्टीशन साइट पर और लुफी आ चुका है यहां पर इंपल डाउन से इंस्ट्रो है टीम अराइव यह जो हमारा पहला एपिसोड है अभी यहां पर देखते हैं किस से फाइड होती है सबसे पहले तो उस इस से फाइड होगे सबस्क्राइब कर देख लिए उपर से आता है इनका जहाज बोलते हैं कि बाई स्पेस से इनका मतलब वह जहाज गिर रहा है और यह ने देख लिया फाइनली लुपी को उपनी कि बोला कि अभी उपना इंवारन देख लिए अब है नहीं कर सकते उन क्यरक्टर में से इका इनका उपनाइब को तो व्यां को बड़ा पसंद आया उसका क्यरक्टर अब भी आएज को देख लिया फाइनल लूपिन है अभी आएगा बचाने के लिए लेकिन यह एस को रेस्क्यू कराना भाई बहुत मुश्किल है क्योंकि हमारे रास्ते हो बहुत सारे यहां पे मरीन वाले हैं उपसे ए्ड्माइरल्स भी है नेभी अड्माइरल्स और वॉलोड्स भी आएगा यहां पे तो यह भी एक मुश्किल का सामना हमें करना पड़ेगा वाइट बीर्ड भी है, क्रोकोडाइल भी है, क्रोकोडाइल अटाक कर रहा है, क्रोकोडाइल वाइट बीर्ड को टेक डाउन करने के चक्कर में है, आहा, लूफी आगया बाई, क्रोकोडाइल को पहले लूफी से लड़ना पड़ेगा, अगर वाइट बीर्ड पाटाक करना ह तो लूफी होने नहीं देगा चले लूफी की पहली वाइड जो है और अभी हमें टुटोरियल दिये जाएंगे की कैसे ये गेम को आगे बाज सकते हैं हम वाइड बाज है किए पता नहीं था लूफी को कि ये वाइट डियर्ड है वैसे भी लूफी नहीं चाहता की वाइड बाज़ पे कोई हमला एतर सकते है लूफी के करना हमें A से गायट करना है हमें B से तो मूव करते हैं हमें सारे क्यरक्टर स्पहले हम निकाल लेते हैं गार्ड और जंप का बटन बी दबा देते हैं एक बाक टुटोरियल कंप्लीट हो जाएगा फटाबट से नॉर्मल अटैक करते हैं ओके जर्ड भाई रेंज अटैक रेंज अटैक यह रेंज अटैक देगा यस यह नॉर्मल अटैक है और यह रेंज अटैक हो गया ओके यू से यूनिक और लस और डाउन से यूनिक का गम गम पिस्टल और गम गम स्टैंप ओके दोनों चीज मैंने लगा लिये यहां पर और एक्स और एक के साथ अगर मैं करूं परफॉर्म कर रही है गार्ड ब्रेक ताकि हम कोई करेक्टर गार् आसकूं तेगा गार्ड ड्रेक अटाक मैंने यूस कर लिया इस्टॉप स्टेप टू अवाइड अलस गार्ड करते समय है मैं को लस उपर नीचे करना है ओके फिल गार्डिंग हो गई है स्टेपिंग हो गई है और यूनिक को गार्ड को में खट्टे दबाऊंगा तो से खब कर सकते हैं सिफ है है वैक गार्ड कर लिया है है विकारड प्रेकस मैं कोई नगार करा के बैथ है तो मैं उसको यह आपगिंकर रिक से लेकिन इसमें ये चीज निया विस लग वाइक क्रोकोडाइल ले गया कॉंबो यला साडे तू जेट स्टम्प खा क्रोकोडाइल को थोड़ा सा एक मुक्का और माना क्रोकोडाइल खतम है चलो रोकोडाइल गया वाई फाइनली तो हमने कोकोडाइल को यहां पे हरा दिया अब हम आगे बढ़ेंगे अपने ब्रदर को बचाने के एक और स्टेप प्लूइशर वाइड वियर्ड जी मेरे सामने है बाइड पाइरेट किंग तो से फ्लूफी बनेगा और कोई नहीं बन सकता अगे फिखडियर्ग जाओ आधराेटा सवस्चिश्च्शने जू अनतरे एस रभवर फिख आपशर अगे पोस हां अगे अगे यह वाई किजारू चुरंग यह उसके इससे था में बहुत नफरत है वाई किजारू से में बहुत नफरत है सेंगो कु मुझे पसंद है सेंगो कु बंदा ठीक लगता है मेरे को लेकिन किसरू उससे में को पता नी क्यों पहुत जादा नफ्रत है और कि अंतर्मिंअगो काईनो से भी अभी हमाई पस दो ऑप्षिन से और खुले है दो रास्ते और खुले यह तो देखो यहां पर मैं फेस ऑफ कर सकता हो दो रोयन वाल लॉर्ड्स और यहां पर मैं क्यों प्रूमा जाएका मैं चलो हो लैसे चलता हूं भाई फ्लो मेरी वेनिंग कंडिशन ही है कि मैं जीतना है और कोई आप्षिन है नहीं मेरे पास गेको मोरिया आया गाईज फेस ओफ करेंगे टू रोयल वालोड्स यानि कि जिंबे होगा एक वालोड और जरूर गेको मोरिया से पर फाइट होनने वाली आभी हमारी जिंबे वससस अ हम क्या हो गए गुको मोरिया साडा मोटू तो गाइस जिंबे पेले गाज इसको मैं तुह बोल रहा हुं जिंबे को पेलना पड़ेगा जिंबे को पेलना पड़ेगा यह लओ वैए आश की वे खराटे फिशमेन कराटे मारो भे ऐसकी और क्या फिशमेन कराटे थाउजन ब्रिक्स वाटर स्प्लैश का साले तू मोरिया नहीं जिंबे जिंबे संबाले गा जिंबे को बोले लुफी तू बैटर भाई से लड़ मा तू अपनी पावर बचा लुफी वह साला D disciplined शु 씨म के लाफ मिरमा मैं लाफ तो अगर मैं डिविल्ष की बात करो मैं को मुरिया की भी भी पार फिलटि है सबसे बस्त य थैरुटर ओमें लगदिय फरे तो शाष्र शायर कारया चीडर रो रो दो अव्य यार यह क्या बातु ही जिंबा गया वह भाई मोरिया ले ने जा रहा भी मोरिया है भी तो ऊलोड यार मैं क्या बोलूँ तो सिट ऑस्मोरिया बेट आप तू बचेगा नहीं जिंबा खताम हो गया इसके चकन मैं क्वाए मेरा इसने ट्रांस्वरमेशन वेस्ट कर आद्या वैरा इसने अल्टिमेट फिनिश्च कर दिया ता मैं अल्टिमेट फिनिश्च ले रहा था है जए जट में जा गई जट जट पिस्टल मान तर फिर मैं इसको ले जाता गेर थर्ड पर ले जाके गम-गम कोई बात नहीं बैटल एंड करते हैं और आगे बढ़ते हैं अभी हम स्टोरी मोड में जिंबे अमारा उन्लॉक हो गया वाई इसी के साथ देखो क्यरेक्टर उन्लॉक तब ही रहिए कि-अरफ बात्व होगे जब मैं यह जो भी इनके हैं इनकी अलwarzा जुर लगा ठीक है पर तोत यहां पर मैंने क्लियर कर दिया ना वह कि अगया से मैं सिंगल सिंगल सिंगलिस्तोरी में आगे बढ़ सकता हों कर डूब आ और दो इसके बाद एक lill फि thumbs up पर आएगा उसको हम बाद में करेंगा साइड स्टोरी है क्योंकि में इस्टोरी में मैं आपको थोड़ सा और आगे लेके चलता हूँ अभी लूफी फिर आ रहा है आगे एस को बचाने के लिए जब कि स्मोकर ने उसका रास्ता ब्लॉक कर दिया बाई तो एक ANEXPECTAIRD REUNION है SMOKER आ गया क्योंकि क्याप्टन होता उस टाइम पे SMOKER नेवी का तो और SMOKER का मेन MISSION रहता भाई लूफी को पकड़ना सिर्फ लूफी के लिए ही यहां पे तो अभी विलाल हम स्मोकर से फाइट करते हैं इसका जब वैपन है इस वैपन में सी प्रिस्म स्टोन होता है तो सी प्रिस्म स्टोन क्या करता है जो भी डेविल फावर्स वाले लोग होते है उनकी पावर खतम कर देता है अगर वो टैच होता है डेविल डेविल ओके special attack बता रहे हैं LB से special XYB से मैं कर सकता हूँ ठीक है special लेता हूँ भी ले गम गम बुलट खा सा ले तू गम गेटलिंग भी लेते है तू का खा तू गम गम ठीक है अब मेरी अवेकन हो गई है मैं अवेकन करता हूँ बाई गेर सेकंड और गेर अवेकनिंग के बाद यसे यूज कर सकते हम अल्टिमेट अटैक जो मैं पिछली बार यूज कर रहा था लेकिन वहीं स्मोकर के साथ खिलाफ ही ठीक है जैट बजू का देदी गया थड़ फेगे गया अंतर पिस्तल मावी वाई स्मोकर के अल्टिमेट अटैक फिनिश खतम हमा यह ले साड़े रॉकेट खातू अब गाई इसको मैं फटा फट एक अल्टिमेट फिनिश देता हूं खतम स्मोकर का काम खतम बाई स्मोकर का काम खतम जाज पाड़ दिया इसना मरीन का वह के पालवा है में पत्तों वह कि हुए और भाई आपने एक नहीं यह तो आफटे युटर थैद जो गोड़ाई चाभी एस के हट खड़ियो मैं की है हेंक कर्पा लखी के लीजूट === वह्रो वो १ॉ हेंक करिए लेकिन लूफी करें लेकिन जैड़ी है आपको पता है वाई अइसा इसा वंदा है वह हैं-को कंभी हमारी मदद करेगी साइड र साइड र साइड साइड ठीक है स्मोकर को रोपने में मदद करेगी अपी हाला कि वालोड होती है हैंकॉक लेकिन लूफी की साइड़ आए आए तो हैंकॉक को लड़ने दो स्मोकर से हम आगे वड़ते हैं अपने भाई को बाई इसका एपोज मासता है ठीक है आगे लेट्स गो प्रो तो एक्स्पेरिंस हमारा आगया बढ़ गया है सबका एक्स्पेरिंस बढ़ रहा है आगे बढ़ते हैं अभी नी हॉक से फाइट है इसको है इसको हराना तो इतना बड़ा सोर्ट्समैन बनना चाहता है जो बाई इसको हरा नी सकता है हरा पाए अभी विलाल में सामने मीहॉक है अभी हम फाइट करेंगा हम हरा तो सकते नी मीहॉक को लेकिन जैसा भी रहेगा बाई देखते हैं क्या कर सकते हैं इसकी ब्लाक सोर्ड है बहुत पावर्फुल सोर्ड है यह बस यह चाहता है कि मैं एसकेप कर पाऊंग इसकी किसमत क्या देती है में साथ मैं इससे फाइट कर आया है यह और विससी सही बात है मैं इसको बचाने आया है लेकिन रास्ते में है तो काटा तो दूर करना ही पड़ेगा आजोने करना है उल्हुत इसकी का मैं साथ हैं नहीं पासिरिश다는 के उन्हान कहना है कि मैं विससी की खाणिए भीन में इससे की के आए है ज्टेशनवे घ्लावर सुने बात ताम कॉने पक्ता Ademásfund आए भीन में अग्दूर्ण साड़े मिहोग को पेलना पड़ेगा गई मिहोग को पेलना पड़ेगा इसकी ब्लेक सोर्ड तो भाई यह तो मोका ही नहीं देता है यार कि अचलो लगा दिया है फिलाल हमने अल्टिमेट जैट वजू का भी लग गई जैंट पिस्टल लग चुकी है लेकिन पावर सादा गई यह मिहोग किया बहुत बहुत पावर फुल है कैसे हराएंगे इसको लुफी और इसमें जादा फरक हैंगी चांस तो लग रहा है में को यहने ब्लॉक कर रहा है अब बस थोड़ा सो और तो पी होक को भी हमने फिलाल रास्ते से हटा दिया है अभी हम थोड़ा सो और आगे बढ़ सकते हैं रास्ते से क्या ही हटाया बाई रास्ते से हटाने के लिए बगी आगया है बगी आगया बगी मस्ट केरेक्टर है यार बगी मस्ट केरेक्टर है बगी मस्ट केरेक्टर है बगी मस्ट केरेक्टर है बगी तो भाई पैसिफिस्टा से अटैक होने वाले आगे गेमप्ले होने वाला भाई बहुत ही जादा जबर्दास तियार अगर आप यह हम देखे वाइट बेर्ड अब आगे बढ़ने कोशिश कर रहा है अब वाइट बेर्ड पर अटैक कर दीगा इस पाइडर वाला साला बंदा आप यह पीछे अटाक करता यह एटर बाया बाई अटेयार तक बाई पिछे अच्टे आटाक करते हैं यह कुछ करते हैं यह आप देगाए अटाक करते हैं यह टुद कर से आप झाला आपकर नाना लिए ऑटाक की मजह से Hai Beim काफी कम हो जातीया एाथ अजब अगरी hyaПр हम करता तो सायद मरता है ना क्योंक्यyy के आपे पauen से किंग चार सह जाता है और ठैज्वे कोशलूरर है असा हालत में आगे ही और टका से इसक्राट नहीं है ओचे crystal कितना कितना आहे में झाली ओर करेंगे भया है कि घर लुछ अथािख तरूली . बार न जड़ को बड़को लुछ है. झाली कि लग रहे हो ऊंस । अपैश यह युछ है. झाली में लुछ नहीं सोरी लुछ है. अगर आपको ये gameplay अच्छा लगा तो प्लीज याँ चैनल को अगर ना सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर और इसके back to back gameplay वीडियो मैं लाने वाला हूँ क्योंकि by burning blood एक ऐसी गेम है ना जिसमें मिरको लबबक सारे character से खेलने के लिए मिलने वाला है तो फिर मिलें अगर नए gameplay वीडियो में तब तक के लिए बबाई शुक्रिया थन्देवाद